Uttarakhand नॉर्थ इंडिया में सिचुएटेड स्टेट हिमालय की गोद में बसा है, जो अपने नेचुरल ब्यूटी, रिलीजियस साइट और टूरिस्ट डेस्टिनेशन के लिए विश्व भर में जाना जाता है। आज इसी चीज़ को और भी बेहतर करने के लिए भारत सरकार और स्टेट गवर्नमेंट कई सारी परियोजनाओं पर काम कर रही है, कई सारी परियोजनाओं को लेकर इनिशिएट ली है, जिससे टूरिज्म सेक्टर तो अच्छी होगी ही, पब्लिक वेलफेयर के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आइए Uttarakhand से जुड़ी कुछ अपकमिंग, कुछ अंडर कंस्ट्रक्शन और कुछ प्रपोज्ड mega project के बारे में डिस्कस करते हैं। वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना, साथ ही साथ वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। Uttarakhand की पहली बड़ी प्रोजेक्ट है दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट। तेरह हजार करोड़ की लागत से तैयार किया जा रहा है दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे। ईपीसी बेसिस पर एनएचएआई के देखरेख में बन रही है। बताया जाता है कि एक्सप्रेसवे 210 किलोमीटर लंबी है, जिसे चार अलग-अलग फेसेस में तैयार कर रही है। फेस वन बारह लेन के रूप में तैयार होगी, जिसे गवार कंस्ट्रक्शन द्वारा Akshardham temple N H nine junction से ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे जंक्शन तक 31.5 किलोमीटर का सेक्शंस को तैयार करिए, जो दो अलग-अलग पैकेज के रूप में तैयार होगी। वहीं फेज टू 118 किलोमीटर का सेक्शन होगा, जिसे सिक्स लेन के रूप में चार अलग-अलग पैकेज के रूप में तैयार करेगी, जो बेसिकली ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे के नज़दीक खेखरा से लतीफपुर विलेज सहारनपुर तक बनाया जाना है। फेज थ्री की बात करूं तो 40 किलोमीटर का सेक्शन होगा, जिसे सिक्स लेन के रूप में बनाया जाना है, फिलहाल अंडर बिडिंग है। फेज फोर की बात करूं तो गणेशपुर से लेके देहरादून तक बनाया जाना है, जो कि 19.5 किलोमीटर का सेक्शन होगा और यह ब्राउन फील्ड सेक्शन होगा, जिसे फोर व सिक्स लेन के रूप में अपग्रेड किया जाएगा। इसे दो अलग-अलग पैकेज के रूप में डेवलप करेगी। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि कब तक बनकर तैयार होता है। वैसे मैं आपको बता दूं कि पूरा सेक्शन आज की डेट में अवार्डेड हो चुकी है और तेजी से काम भी हो रहा है। 2024 इलेक्शन से पहले ये एक्सप्रेसवे बनकर तैयार भी हो जाना है, क्योंकि काफ़ी तेज़ी से कंस्ट्रक्शन के काम हो रहे हैं। तो उम्मीद करेंगे कि जल्द से जल्द यह प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो जाए। तैयार होने से ट्रैफिक तो रिडक्शन होगी ही, कनेक्टिविटी भी बेहतर होगी। दिल्ली से देहरादून सिर्फ और सिर्फ ढाई घंटे का डिस्टेंस रह जाएगा, जिससे ट्रेड और आवाजाही में काफ़ी सहूलियत मिलेगी। ऐसे में देखते हैं यह दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे, जिसे दिल्ली सहारनपुर देहरादून एक्सप्रेसवे के नाम से भी जानते हैं, वह कब तक बनकर तैयार होता है। Uttarakhand की दूसरी बड़ी प्रोजेक्ट है Rishikesh Karnaprayag rail line project. Rail Vikas Nigam द्वारा बनाया जा रहा है रेल लाइन 126 किलोमीटर लंबी रेल लाइन प्रोजेक्ट है, जो मुख्य तौर पर कर्णप्रयाग से शुरू होकर गौचर, गौलतीर, रुद्रप्रयाग, धारी, श्रीनगर गढ़वाल, कीर्तिनगर, देवप्रयाग, मजलिस गांव, शिवपुरी और योगनगरी ऋषिकेश को कनेक्ट करेगी। बताया जाता है कि इस रेल लाइन की शुरुआत 1996 में किया गया था, ताकि इस सेक्टर में कनेक्टिविटी बेहतर हो सके, टूरिज्म सेक्टर मजबूत हो, लोकल इकोनॉमी बूस्ट हो। और इसीलिए 2011 नवंबर में सोनिया गांधी जी द्वारा इस रेल लाइन की फाउंडेशन स्टोन रखी थी। हालांकि कुछ पॉलिटिकल रैंगलिंग के वजह से प्रोजेक्ट डिले ही रहा, बाद में फिर से 2015 में एनडीए की लीडरशिप में इसकी कंस्ट्रक्शन को शुरू की गई, बट यहाँ पर भी ज़्यादा कुछ नहीं देखने को मिला। 2017 में फिर से इसकी कंस्ट्रक्शन को शुरू की गई और आज ऑफिसर्स के अकॉर्डिंग काफ़ी तेज़ी से काम भी हो रहा है। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग इस पूरे रेल लाइन के अंतर्गत 12 स्टेशंस को बनाया जाना है, 17 टनल होगी और 35 ब्रिजेस को बनाया जाना है, जो तकरीबन आज के डेट में 105 किलोमीटर का सेक्शन पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है और उम्मीद है कि 2024 तक यह पूरी तरह से बनकर तैयार हो जाना है। तो उम्मीद करते हैं कि यह प्रोजेक्ट बनकर जल्द से जल्द तैयार हो जाए, क्योंकि यह चार Dham यात्रा को भी और सहज और आसान बनाएगी। Uttarakhand की नेक्स्ट बड़ी प्रोजेक्ट है बजरंग सेतु प्रोजेक्ट। Uttarakhand के ऋषिकेश में 90 साल पुराना लक्ष्मण झूला के पैरेलल में बनाया जा रहा यह बजरंग सेतु भारत की पहली ग्लास सस्पेंशन ब्रिज के रूप में प्रस्तावित की गई और, और बनाई भी जा रही है। बताया जाता है कि इस सेतु की लागत 67 करोड़ है, जो कि भारत का एक इंजीनियरिंग मार्बल का उदाहरण भी होने जा रहा है। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग ब्रिज की लंबाई 132 मीटर होगी, जो बेसिकली लक्ष्मण झूला के बगल में यानी कि पैरेलल में ही बनाया जा रहा है, क्योंकि आज के डेट में लक्ष्मण झूला बंद हो चुकी है और इसकी वजह से श्रद्धालुओं को असुविधाएं होती है और इसी के वजह से इस नए ग्लास ब्रिज को बनाया जा रहा है ताकि श्रद्धालुओं को असुविधा ना हो। आज के डेट में लगभग 70% का वर्क कंप्लीट हो गया है। ऑफिसर्स के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है कि मिड 2023 तक यह ओपन भी हो सकती है, तो देखना दिलचस्प होगा कि कब तक तैयार होती है, कब तक इनॉग्रेट होती है। Uttarakhand की नेक्स्ट बड़ी प्रोजेक्ट है integratedmanufacturingcluster_project। Uttarakhand के उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट में प्लान किया गया IMC यानी कि integrated manufacturing cluster Amritsar Kolkata industrial corridor का हिस्सा है, जिसे कुरपिया फार्म में बनाया जा रहा है। बताया जाता है कि यह मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर 1000 एकड़ एरिया में फैला होगा, जिसे NICDC के देखरेख में अगले 10 साल में यहाँ पे डेवलप की जाएगी। इनिशियल में एक हज़ार दो सौ पैंसठ करोड़ की लागत से यहाँ पे बेसिक्स इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर की जाएगी। वहीं आने वाले समय में यहाँ पे इन्वेस्टमेंट होंगे, लाखों लोगों को रोजगार के नए अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होगी। ऐसे में देखना होगा कि 1000 एकड़ की इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर कब तक बनकर तैयार होती है, कितना इन्वेस्टमेंट आता है और कितने लोगों को रोजगार मिलता है। Uttarakhand की नेक्स्ट बड़ी प्रोजेक्ट है एरोमा पार्क प्रोजेक्ट। Uttarakhand के काशीपुर में प्रपोज किया गया प्रोजेक्ट 41 एकड़ एरिया में डेवलप किया जाएगा, जो बेसिकली काशीपुर के धोरी वकील गांव में बनाया जा रहा है। एरोमा पार्क एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट में से एक है, जो बेसिकली जड़ी बूटी और एरोमेटिक प्रोडक्ट को विकसित करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए प्लान किया गया है। ऐसे में देखना इंटरेस्टिंग हुआ कि ये एरोमा पार्क जो कि एक महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट में से एक है और काशीपुर में जो प्रपोज किया गया है वो कब तक डेवलप हो पाती है। Uttarakhand की नेक्स्ट बड़ी प्रोजेक्ट है badrinathdhamredevelopmentproject।
केदारनाथ कॉरिडोर के तर्ज पर विकसित किया जा रहा यह बद्रीनाथ धाम विश्व स्तरीय टूरिस्ट प्लेस के रूप में तैयार किया जाना है। यह Badrinath Dham redevelopment project Narendra Modi ji की महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है, ड्रीम प्रोजेक्ट है, जिसे 2025 तक बनाकर कंप्लीट किया जाना है। रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत 700 मीटर की वन वे लूप रोड को बनाया जा रहा है, अराइवल प्लाजा को बनाया जाना है, बद्रीनाथ धाम के दो झील शेषनेत्र और बद्री झील को ब्यूटिफिकेशन किया जाना है। साथ ही बद्रीनाथ धाम में स्थित एक हॉस्पिटल का भी एक्सपेंशन करके मॉडर्नाइजेशन किया जाना है। इसके अलावा बद्रीनाथ के जितने भी घाट हैं उन सब का ब्यूटिफिकेशन होना है और ये सारे प्रोजेक्ट फेज वन के अंतर्गत बनाए जाने हैं जो 2025 तक कंप्लीट हो सकती है। ऑफिसर्स के अकॉर्डिंग फेज वन ढाई सौ करोड़ रुपए की लागत से तैयार होगी, जिसमें 200 करोड़ प्राइवेट कंपनियां दे रही है। सिर्फ और सिर्फ 50 करोड़ रुपये गवर्नमेंट के अलग अलग विभागों द्वारा दे रही है, जिसके तहत ये डेवलप हो रही है। ऐसे में देखते हैं कि मोदी जी का एक और ड्रीम प्रोजेक्ट जो कि मेरी पर्सनल फेवरेट भी है, वो कब तक पूरी तरह से डेवलप होती है। Uttarakhand की नेक्स्ट बड़ी प्रोजेक्ट है लखवर मल्टीपर्पज़ परियोजना। देहरादून के नज़दीक यमुना नदी पर प्लान किया गया प्रोजेक्ट मुख्य तौर पर 204 मीटर हाई एक कॉन्क्रीट की बांध को बनाया जाना प्रस्तावित है। यह बांध प्रोजेक्ट पहली बार 1976 में मंजूरी दी गई थी, जो कि 1992 आते आते कार्य को यानी कि वर्क को रोक दिया गया। ऑफिसर्स के अकॉर्डिंग यह डैम न सिर्फ Uttarakhand को बल्कि भारत के छह राज्य Uttarakhand, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली जैसे लोकेशंस के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है, काफ़ी बेनिफिट होने वाली है। इसके अलावा भी आज Uttarakhand में Dehradun smart city, Haridwar smart city, Rishikesh smart city, Dehradun metro, Chardham expressway, Chardham railway, Haridwar port taxi project, two lane motor bridge project, Baniawala Rishikesh road project, Bareilly Sitargaon highway project जैसे महत्वपूर्ण परियोजनाओं पर आज की डेट में Uttarakhand में काम चल रहा है या फिर प्रपोजल फेस में। ऐसे में उम्मीद करेंगे कि ये जल्द से जल्द सभी प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। होप वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।